Hello friends, welcome to Educational Hix. Today we are going to start chapter-17 forest our lifeline का ये सेकंड पार्ट है गाइस। अगर आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो पहले आप फर्स्ट पार्ट देखें, देन सेकंड पार्ट देखें। फर्स्ट पार्ट में हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करी थी, बहुत सारी एक्टिविटी देखी थी। फॉरेस्ट हमारे लाइफ में कैसे इतना इंपॉर्टेंट होता है, फॉरेस्ट इतने सारे एनिमल्स को, इवन हमें कितना कुछ प्रोवाइड करता है, बहुत सारे एनिमल्स के लिए शेल्टर, फूड, कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है, हमें वुड देता है, ऑक्सीजन देता है और कैसे फ्लड आने से बचाता है फॉरेस्ट, वाटर को ऑब्जर्व करता है और नॉइज़ पोल्यूशन को कम करता है। हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करी हैं फर्स्ट पार्ट में और अब हम सेकंड पार्ट देखेंगे। इसमें भी हम बहुत सारी चीज़ें देखेंगे, फोटोसिंथेसिस और वाटर साइकिल के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे और बहुत सारी चीज़ें गाइस। तो देखते हैं हम पीडीएफ 17.3 एक्टिविटी में क्या है हमारा। हमें क्या करना है, डिग करना है, एक छोटा सा गड्ढा बनाना है और उसमें हमें क्या करना है, कुछ वेजिटेबल्स के वेस्ट डाल देने हैं। Put vegetables waste and leaves on in it. आपको कुछ पत्ते डाल देने हैं, वेजिटेबल के वेस्ट डाल देने हैं। उसके बाद उसके ऊपर से मिट्टी डाल देना है और उसमें कुछ पानी को कवर कर देना है, पानी भी उसमें डाल देना है। और आपको तीन दिन बाद उसको रिमूव करना है, उसका अपर लेयर। उसके बाद आप क्या देखोगे, does the pit feel warm inside, क्या ये गर्म है अंदर से। अभी आप देखोगे इसके आगे क्या बताया जा रहा है। पहेली पूछती है, there are so many trees here, यहाँ पे बहुत सारे ट्री हैं। Also there are so many forest like this, बहुत सारे फॉरेस्ट भी ऐसे होते हैं। What difference will it make if we cut some trees for the factory. अगर कह रही है फैक्ट्री के लिए हम कुछ जंगल काट भी देंगे, कुछ पेड़ काट भी देंगे तो क्या डिफरेंस होगा, ऐसे तो बहुत सारे फॉरेस्ट हैं, बहुत सारे ट्री हैं। तो प्रोफेसर अहमद कहते हैं, you have read about autotrophs, heterotrophs and saprotrophs. अब देखो मैं आपको बता दूं, ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं, जो अपना खाना, जो अपना फूड खुद से तैयार करते हैं, यानी कि ग्रीन प्लांट जो होते हैं वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना खाना खुद तैयार करते हैं। हेट्रोट्रॉप्स क्या होते हैं, हेट्रोट्रॉप्स ऑटोट्रॉप्स पे डिपेंड होते हैं। हेट्रोट्रॉप्स जो होते हैं वो ऑटोट्रॉप्स पे डिपेंड होते हैं। एंड नेक्स्ट हमारा क्या है, सेप्रोट्रॉप्स हैं। सेप्रोट्रॉप्स क्या होते हैं, इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो है, they eat dead and decaying organic matter, ये मरे वरे जीव जंतु को खाते हैं सेप्रोट्रॉप्स। तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि तुम ज़रूर ऑटोट्रॉप्स, हेट्रोट्रॉप्स और सेप्रोट्रॉप्स के बारे में तुम्हें पता ही होगा। You have learn how green plants produce food, और तुमने ये भी पढ़ा होगा कि कैसे ग्रीन प्लांट जो है वो अपना फूड खुद तैयार करते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू। ऑल एनिमल्स जो है, वेदर हर्बीवोरस हो या फिर कार्निवोरस हो, हर्बीवोरस यानी कि जो घास फूस खाते हों और कार्निवोरस जो अदर एनिमल्स को खाते हों।
ये सब क्या होते हैं, डिपेंड होते हैं ultimately on plants for food. ये कहीं ना कहीं जा कर के प्लांट पे ही डिपेंड होते हैं फूड के लिए। Organism which feed on plants often get eaten by other organism. अब क्या कह रहे हैं, एंड सो ऑन। अभी ऐसे बताया जा रहा है कि जो ग्रास होता है उसे इंसेक्ट्स खाते हैं, which in turn is taken by frogs. अब जो इंसेक्ट्स होंगे उसे फ्रॉग खा लेंगे, यानी कि इसमें एक साइकिल बताया जा रहा है कि द फ्रॉग जो है वो कंज्यूम्ड बाय स्नेक। अब वो जो फ्रॉग जिसने इंसेक्ट्स को खाया था और इंसेक्ट जो वो ग्रास को खाया था, अब इस फ्रॉग को स्नेक खा लेगा। This is said to a form of food chain, इसे फूड चेन कहते हैं। यानी ग्रास को इंसेक्ट खाएगा, इंसेक्ट को फ्रॉग खाएगा, फ्रॉग को स्नेक खाएगा, स्नेक को ईगल खाएगा। अगर मानो इस इस फूड चेन में किसी की भी कमी हो जाए, जैसे मानो अगर यहाँ पे फ्रॉग को गायब कर दिया जाए बीच से, तो इंसेक्ट्स को कौन खाएगा, इंसेक्ट बहुत सारे हो जाएंगे तो वो ग्रास को खाएंगे बहुत ज़्यादा, तो ग्रास की कमी हो जाएगी। तो यानी कि ये अल्टीमेटली एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं। अगर इनमें से कोई भी ज़्यादा या कम होता है तो पूरा जो है वो फूड चेन पे इफेक्ट पड़ता है। Many food chain can be found in the forest, और बहुत सारे ऐसे फूड चेन जो हैं वो फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। All food chains are like, मतलब लिंक्ड होते हैं, वो एक दूसरे से, एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इफ़ एनी वन, अगर इसमें से कोई भी one food chain is disturbed, अगर इसमें से कोई भी, जैसे अभी मैंने एग्जांपल दिया, अगर कोई भी फूड चेन में डिस्टर्ब होगा, it affects other food chains, ये इफेक्ट करेगा अगले फूड चेन को। Every part of the forest is depend on the other parts. ये जो है इंटर कनेक्ट होते हैं, ये फॉरेस्ट में जितने भी पार्ट्स होते हैं वो एक दूसरे से डिपेंड होते हैं, एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। If we remove one components says, मतलब अगर trees, all other components would be affected. अगर हम किसी भी कंपोनेंट को हटाते हैं तो अगला कंपोनेंट हमारा जो क्या होगा वो अफेक्टेड हो जाएगा। अभी इस पिक को आप देखोगे कैसे, देखो फोटोसिंथेसिस हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे ऑब्जर्व कर रहे हैं ट्रीज़ और कैसे रिलीज़ कर रहे हैं ऑक्सीजन को, और ये जो पत्ते गिर रहे हैं या फिर जो एनिमल्स जंगल में मरते हैं वो कैसे डिकम्पोज हो जाते हैं और फिर वो न्यूट्रिशन देते हैं प्लांट्स को, ट्रीज़ को, बड़े होते हैं। और सॉइल जो है वो कैसे जो जड़ों के थ्रू सॉइल जो है पानी को कैसे ऑब्जर्व करता है, कैसे इनफिल्ट्रेशन होता है, फिर कैसे इवोपरेशन होता है, यानी कि inter relationship of plants, soil and decomposer, जो डिकम्पोजर्स होते हैं फॉरेस्ट में, वो जो है कैसे एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं, इंटर रिलेशनशिप होता है इनका। फोटोसिंथेसिस के थ्रू खाना बना रहे हैं। अब फोटोसिंथेसिस अगर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँ, देखो कि फोटोसिंथेसिस में क्या होता है कि इसमें हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। इसमें हमें ऑक्सीजन मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है हमें। सनलाइट और सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, इन तीनों को मिक्स करके कार्बन, कार्बोहाइड्रेट बनता है हमारा, कार्बोहाइड्रेट बनता है और ऑक्सीजन बनता है। ऑक्सीजन जो हम लेते हैं और वो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है स्टार्च में। ये फोटोसिंथेसिस का मैं बहुत शॉर्ट में आपको बता रही हूँ। फोटोसिंथेसिस जो होता है अब लीव्स के थ्रू बनता है। पहली बात तो फूड जो तैयार होता है, प्रिपेयर होता है, उसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। क्लोरोफिल सनलाइट की प्रेजेंस में आप देखोगे कभी पत्ते में जो होता है वो छोटे-छोटे से पोर टाइप के होते हैं जिसमें स्टोमेटा होता है, वो जो सी ओ टू को इनहेल करता है। इसीलिए जो हमारे पत्ते होते हैं, लीव्स होते हैं, उनको फैक्ट्री ऑफ मतलब फूड फैक्ट्री भी कहा जाता है, फैक्ट्री ऑफ प्लांट्स भी कहा जाता है। अब जड़ों के थ्रू जो हैं ये न्यूट्रिशन ले जाते हैं। जड़ जो होता है, रूट जो होता है, वो न्यूट्रिशन प्लांट्स को इसके थ्रू मतलब ब्रांचेस के थ्रू और पत्तों तक यानी लीव्स तक आकर पहुंचते हैं। और फिर सनलाइट और वाटर और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड मिल करके हमारा ऑक्सीजन और कार्बोहाइड्रेट्स बनाते हैं। अब मैंने बताया जैसे कि कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है स्टार्च में, फिर ऑक्सीजन हमें मिलता ही है। यानी कि प्लांट्स हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं। ये इमेज हमें बहुत कुछ बता रहा है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, प्रोफेसर अहमद जो हैं वो चिल्ड्रन को कहते हैं आप लोग लीव्स को लो from the forest floor and observe them under a hand lens. आप पत्तों को उठाओ, बच्चों से कहते हैं, और उनको हैंड लेंस के थ्रू यानी मैग्नीफाई करके देखो। They found tiny micro mushroom जो होता है, दे फाउंड टाइनी जो mushrooms over the decaying leaves, जो मशरूम होता है उस पर छोटे छोटे लीव्स वो देखते हैं बच्चे। दे ऑल्सो वो देखते हैं ये भी कि an army of tiny insect जो होते हैं, मतलब बहुत सारे इंसेक्ट जो होते हैं उस पर लगे होते हैं। They also saw an army of tiny insects, और बहुत सारे आंट्स को देखते हैं, बीटल देखते हैं उस मशरूम पे। They were wondering how these organism live there. वो सोचते हैं कि उस पर कैसे इतने सारे ऑर्गेनिज्म, छोटे मोटे जीव जंतु जो हैं उस पर कैसे हैं। प्रोफेसर अहमद तब उन्हें एक्सप्लेन करते हैं that apart from these animals which are easily seen, आपको जो आसानी से दिख रहे हैं, there are several organism and micro organism that live in the soil. जो आपको दिख रहे हैं वो भी, और कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी कि जो बहुत ही छोटे जीव होते हैं वो भी सॉइल पे रहते हैं। पहली wondered what mushroom and other micro organism eat, ये मशरूम और दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो क्या खाते हैं। तो प्रोफेसर अहमद रिप्लाई करते हैं that they feed upon the dead plant and animal tissues and convert them into a dark coloured substances called humus. Professor Ahmed कहते हैं, बच्चों को रिप्लाई करते हैं कि ये जो होते हैं, जो डेड प्लांट होते हैं और एनिमल होते हैं, उनको जो है ये कन्वर्ट करते हैं, ह्यूमस में कन्वर्ट करते हैं।
अब आप लोगों ने you have learn about the humus in chapter 9 में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा ह्यूमस के बारे में। In which layer of the soil would you find humus, आप किस लेयर पे पाते हो ह्यूमस को? What is its important to the soil, इसका क्या इंपॉर्टेंट है सॉइल के लिए? The, the micro organism which convert the dead plants and animals to humus are known as decomposers. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं छोटे छोटे ना, जो कन्वर्ट करते हैं डेड प्लांट को। अब प्लांट तो उतना बड़ा सा था ना, अगर वो सपोज एक प्लांट गिर गया, अभी आप कुछ दिनों में जाओगे देखोगे वहाँ पे वो प्लांट बचेगा ही नहीं। यानी कि अभी कोई एनिमल्स मर जाए तो उससे तो कुछ एनिमल्स आकर के खा जाएंगे, और जो थोड़ा बहुत बचा भी रहेगा वो थोड़े दिन में वहाँ पे नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिखेगा? Because of this micro organism. ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके छोटे छोटे टुकड़े में कन्वर्ट कर देती हैं ह्यूमस को, और इन्हीं को हम क्या कहते हैं? डिकम्पोजर्स कहते हैं। These micro organism play an important role in the forest. ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं फॉरेस्ट में। तो पहेली जो होती है, सून पहेली removed some dead leaves and discovered under them a layer of humus on the forest floor. अब जब पहेली जो है उस पत्तों को हटाती है वहाँ से, तो वो देखती है, मतलब एक लेयर देखती है ह्यूमस का। उसके बाद the presence of humus ensures that the nutrition of the dead plants and animals are released into the soil. जो वो डेड प्लांट्स होते हैं या फिर जो एनिमल्स होते हैं डेड, उनके न्यूट्रिशन जो होते हैं वो सॉइल में धीरे धीरे रिलीज होते रहते हैं, ये पता चला पहेली को। From there these nutrition are again observe by the root of the living plants. अब वो जो ऑर्गेनिज्म जो मतलब वो सॉइल में रिलीज़ कर रहे हैं, वो जो डेड प्लांट्स और डेड एनिमल्स का न्यूट्रिशन जो अब जड़ों के थ्रू अगेन वो प्लांट्स में ही जाएगा। जैसा कि अभी मैंने बताया कि प्लांट्स मतलब प्लांट जो होता है वो जड़ों के थ्रू ही तो न्यूट्रिशन को लेता है अपने। तो ये जो डेड प्लांट्स और डेड एनिमल्स हैं, इनके न्यूट्रिशन जो रिलीज़ हो रहे हैं सॉइल में, वो अगेन प्लांट्स तक पहुंच जाता है थ्रू द रूट। अब क्या होता है, what happens if an animal dies in the forest. क्या होगा जब एक एनिमल फॉरेस्ट में मर जाएगा? तो अभी आप लोगों ने देखा ही। अब शीला आस्क्ड, शीला पूछती है तो तिबू रिप्लाई करता है, अगर जो होता है प्लांट्स या फिर कोई एनिमल्स जब मरता है जंगल में, dead animals become food for vultures, crows, मतलब बहुत सारे ऐसे जानवर होते हैं जो उन्हें खा जाते हैं। In this way the nutrition are cycled. इसी तरह से इस इन न्यूट्रिशन जो होता है इसका साइकिल चलता रहता है प्लांट में, यानी कि जो प्लांट्स होते हैं यानी जो फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पे भी so nothing goes waste in the forest. Forest में कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होता है, सबका अपना यूटिलाइजेशन होता है, सबका अपना एक प्रोसेस होता है, सबकी अपनी एक साइकिल होती है। अभी हमने न्यूट्रिशन के बारे में देखा, अभी हमने देखा कैसे, अभी हम आगे देखेंगे कैसे बारिश वारिश होता है तो कितना ज़्यादा वो ऑब्जर्व करते हैं हमारे जो फॉरेस्ट होते हैं। पहली रिमेंबर्ड प्रोफेसर, पहली जो होती है वो रिमाइंड करवाती है। पहली reminded professor Ahmed that he had, वो क्या, he had not explained why forest are called green lungs. तो पहली याद दिलाती है प्रोफेसर अहमद को कि उन्होंने अभी तक एक्सप्लेन नहीं किया कि फॉरेस्ट को क्यों ग्रीन लंग्स कहते हैं। अब अर्थ का क्या है ग्रीन लंग्स, अमेजोन फॉरेस्ट को कहा जाता है। ये मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी है। तो प्रोफेसर अहमद जो हैं वो एक्सप्लेन करते हैं that plants release oxygen through the process of photosynthesis. अभी मैंने शॉर्ट में फोटोसिंथेसिस आपको बताया, उसके थ्रू जो है प्लांट्स हमें ऑक्सीजन देते हैं। The plants help to provide oxygen for animal respiration. अब जो प्लांट्स हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं उससे हमारा जो हम एनिमल्स होते हैं हमारे रेस्पिरेशन का प्रोसेस चलता है। दे ऑल्सो मेंटेन, अभी हम आगे देखेंगे वो क्या balance of oxygen and carbon dioxide वो बैलेंस करते हैं। अभी ये देखेंगे प्लांट्स कैसे बैलेंस करता है। पहले क्या रिमाइंड करती है their friends that they have studied photo photosynthesis के बारे में वो लोग चैप्टर फर्स्ट में पढ़ चुके हैं। पहली reminded their friends that they have studied photosynthesis in chapter one. Photosynthesis के बारे में मैंने भी बता दिया, आप लोग चैप्टर वन में पढ़ भी चुके हो। अब कैसे प्लांट जो होते हैं वो ऑक्सीजन देते हैं एनिमल्स को, फिर एनिमल्स जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करते हैं, अगेन उसको प्लांट ऑब्जर्व करता है, फिर ऑक्सीजन देता है। तो कैसे फॉरेस्ट जो होता है वो बैलेंस बनाए रखता है oxygen and carbon dioxide in the atmosphere. नहीं तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा हो जाएगा एटमॉस्फेयर में तो हमारा एटमॉस्फेयर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, वार्म हो जाएगा बहुत ज़्यादा। This is why forest is called lungs. इसी वजह से फॉरेस्ट हमारा लंग्स कहता है, प्रोफेसर अहमद बच्चों को समझाते हैं। The children saw clouds forming in the sky. Children देखते हैं कि बादल बन रहे होते हैं, तब बूजो रिकॉल करता है what he had learned about the water cycle. अब वाटर साइकिल के बारे में भी मैंने बताया आप लोगों को कि कैसे इन्फिल्ट्रेशन होता है, कि यानी कि ग्राउंड वाटर में पानी कैसे जाता है, फिर एवोपरेशन हो जाता है, भाप बनकर वो पानी उड़ जाता है, फिर कंडेंसेशन होता है यानी क्लाउड्स बनता है, फिर प्रेसिपिटेशन होता है यानी कि रेन होता है, फिर अर्थ पे आता है, फिर इन्फिल्ट्रेशन होता है, infiltration again evaporation again condensation then precipitation. ये मैंने आपको समझा दिया है। तो बूजो भी वही रिकॉल करता है। Trees take in water from their roots and release water vapour into the air through evaporation. ये हमने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कैसे रूट के थ्रू जो है पानी को वो किया जाता है, लिया जाता है, फिर उसको एवोपोरेट कर दिया जाता है।
ठीक है। उसके बाद if there were fewer trees how will the water cycle be affected. अगर बहुत मतलब कुछ ट्री होंगे तो वाटर साइकिल कैसे अफेक्टेड होंगे। Tibu told them that the forest is not just home to plants and animals. जो फॉरेस्ट होता है वो प्लांट वो एनिमल्स के लिए ही नहीं घर होता है, बल्कि बहुत सारे पीपल भी फॉरेस्ट पे डिपेंड होते हैं। अभी हम कैसे ट्राइब्स के बारे में देखेंगे, आप लोगों ने कुछ मूवी भी देखा होगा, कहीं जगह पे पढ़ा भी होगा आप लोगों ने ट्राइब्स के बारे में। अब ट्राइब्स भी जो हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ट्राइब्स जो हैं वो भी जंगल पे डिपेंड होते हैं। तीबू एक्सप्लेन करता है that these people depend mostly on the forest. ये पीपल जो होते हैं यानी जो ट्राइब्स होते हैं जो जंगल में रहते हैं, ये ज़्यादा करके वो जंगल पे ही डिपेंड होते हैं। The forest provides them with food, shelters, water and medicines. ये जो ट्राइब्स होते हैं इनको ये जंगल से ही लेते हैं, फल वल जो होते हैं वो खाते हैं और पेड़ों के नीचे रहते हैं। बहुत पुराने टाइम में आप देखोगे, अभी के टाइम में भी जो ट्राइब्स होते हैं वो पत्तों के कपड़े पहन लेते हैं और वाटर भी वहीं से मिल जाता है। और इन लोग को इतनी नॉलेज होती है ट्राइब्स को कि वहाँ पे जितने मेडिसिनल प्लांट्स होंगे उसका ये ये यूटिलाइजेशन भी कर लेते हैं। ये अगर इनको कुछ हो जाता है ट्राइब्स को तो ये हॉस्पिटल थोड़ी ना जाते हैं, वहीं पर ही अपना इलाज कर लेते हैं। They have traditional knowledge about many medicinal plants in the forest. अभी मैंने बताया कि इनको बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल नॉलेज होता है कि जैसे देखो अभी हम तुलसी का पत्ता, नीम का पत्ता, यानी कि बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं ना। While Boojho was drinking water from a small stream, Boojho क्या करता है, वो देखता है फिर कि एक डियर जो होता है वो क्रॉस कर रहा होता है स्ट्रीम को, यानी कि नदी की तरह छोटा सा होता है, यानी कि आप नहर की तरह बोल लो। They disappeared into the bushes, और वो बुशेस में खो जाता है, फिर मतलब छुप जाता है। The dense bushes and the tall grass provides animals with the food and shelter. ये जो ग्रासेस होते हैं और पेड़ होते हैं ये एनिमल्स को शेल्टर एंड फूड प्रोवाइड करते हैं। They showed the children dropping of some animals and explain the difference between various types of droppings. ये भी बताते हैं। और प्रोफेसर अहमद जो होते हैं इन्फॉर्म करते हैं them the forest officers could uh, recognize the presence of some animals in the forest by their dropping and footprints. अब पहले के टाइम पे आप देखोगे फुटप्रिंट से लोग बता देते थे कि यहाँ से कौन सा एनिमल गुजरा है, तो इन सब के बारे में प्रोफेसर अहमद जो है बताते हैं बच्चों को। Boojho called everyone and showed them a large decaying heap of animals dropping. उसके बाद several beetles and grubs and feeding were feeding on the heaps of the branch. आप मतलब बंच में उनको देखते हैं कि कैसे वो सीडलिंग्स वो करते हैं। These seedlings are, अब देखो जो एनिमल्स होते हैं वो क्या होते हैं, अगर जंगल में कहीं पे कुछ इकट्ठा है, कोई, अ, कूड़े जैसा मानो कहीं पत्ते वत्ते गिरे हैं, एनिमल्स अगर वहाँ पे कुछ खा रहे हैं तो जो सीड्स होगा, अब एनिमल्स जो होते हैं ये भी काम करते हैं कि सीड को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाते हैं। यानी कि अभी हमने देखा कि जो फॉरेस्ट होता है वहाँ पे जितने भी जीव होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेके एलिफेंट और बड़े जीव तक, सबका अपना एक वहाँ पे एक अपना काम है। तो जो एनिमल्स यहाँ पे खाते वाते हैं, सपोज़ कुछ भी खाया, उसका बीज वो एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं और फिर फेवरेबल कंडीशन मिलने पर वो बीज होते हैं बड़े होकर प्लांट, मतलब प्लांट्स बन जाता है, वो बड़ा पेड़ बन जाता है। तो इसी तरह से यहाँ पे बताया गया है कि कैसे सीडलिंग्स जो होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह, अ, ये एनिमल्स के थ्रू भी जाते हैं और वो खुद गिरते हैं तो फेवरेबल कंडीशन पा करके वो तो उग ही जाते हैं। These seedlings are of the herbs and shrubs. अभी हर्ब्स श्रब्स के बारे में आप देखोगे, मैंने कल ही बता दिया था। Paheli remembered that she saw a peepal saplings on the side wall. आप देखती वो अपने स्कूल के बगल में। Can you help her to understand how this would be happen? Also protect them. अब हम आगे देख रहे हैं कि ये एनिमल्स के बारे में हम देख रहे हैं। Also protect them from carnivores that lives in the forest. Tibu क्या करता है, then started looking closely at the forest floor. Soon he called at the animals also disperse the seed of certain plants and help them to grow and regenerate. अभी मैंने ये एग्जाम्पल आपको बताया कि तिबू जो है वो उन बच्चों को एक्सप्लेन करता है कि कैसे एनिमल्स जो हैं वो हेल्प करते हैं, अ, प्लांट्स को, मतलब सीड को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं और उसको बढ़ता है, फिर वो रीजनरेट करने में हेल्प करते हैं। The decaying animal dung also provide nutrition to the seedling to grow. ये जो होते हैं डिकेइंग एनिमल होते हैं, उनके जो डंग होते हैं यानी गोबर वोबर जो होता है, ये भी न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है इन बीजों को। न्यूट्रिशन मिलेगा तभी तो वो जल्दी से बढ़ेगा। बारिश होता है, पानी मिल जाता है, और कुछ डिकेइंग एनिमल रहेंगे, कुछ पत्ते रहेंगे, जो प्लांट्स का वेस्ट होता है वो और डंक वगैरह, ये सब मिल करके न्यूट्रिशन भी मिल जाता है, वाटर मिल जाता है, अ, मिट्टी तो है ही अच्छी, तो फॉरेस्ट ऐसे ही लगते चले जाते हैं। तो प्रोफेसर अहमद उन्हें बताते हैं कि ये जो सीडलिंग्स होती हैं इनके ग्रो करने में मदद करता है ये डंक भी। After listening to this Boojho noted in the notebook में नोट करता है बाई कि जो ये वैरायटी ऑफ प्लांट्स होते हैं, the forest provides greater opportunities for food and habitat for the herbivores. Larger number of herbivores means increase availability of food for the variety of. अभी हम आगे देखेंगे, यानी कि देखो जितना आप ज़्यादा जो है वो करोगे, क्या करोगे आप, जितना ज़्यादा आप फॉरेस्ट में प्रोवाइड करोगे अपॉर्चुनिटी फूड, अ, का, उतना ज़्यादा हर्बीवोरस जो होते हैं वो बढ़ेंगे। और उसके बाद हर्बीवोरस की जब संख्या बढ़ेगी उसमें, तो हमने देखा था ना फूड चेन के बारे में, वही यहाँ पे बता रहे हैं।
अब यहाँ पे रेन हो रहा है, रेन होगा, द क्लोजली जो, जो क्लोज्ड canopy होगा, canopy हमने देखा था वो ऊपर का कोई ट्रायंगुलर और सर्कुलर हमने देखा था, ऊपर का पार्ट जो होता है जो crown की तरह होता है। The closed canopy and many layer of vegetation slow down the speed of rain drops. ये इतनी तेज़ बारिश आ रही है लेकिन ये जो canopy होते हैं इनके भी नीचे देखो ये जो, ये जो स्टोरी बने होते हैं, यानी कि छोटे पेड़ जो हैं उसके ऊपर बड़े पेड़ हैं, ये कितना स्लो कर दे रहे हैं रेन के ड्रॉप को। ट्रांसपिरेशन एंड इवोपरेशन के बारे में हमने देख ही लिया, और रूट सिस्टम के बारे में हमने देखा कि कैसे वो इन्फिल्ट्रेशन कर देगा पानी को अंदर, यानी ग्राउंड वाटर में स्टोर कर देगा। The root system helps water to seep down the forest. इससे हमें ये पता चलता है कि इससे हमारे फ्लड नहीं आएगा। अगर जितना ज़्यादा फॉरेस्ट रहेंगे फ्लड आने के कम उतने ज़्यादा चांसेस, मतलब बहुत कम चांसेस रहेंगे। ये फूड मतलब, और इससे हमारी मिट्टी भी बहुत ज़्यादा उपजाऊ बनती है, फर्टिलाइज़र हो जाती है। और उसके बाद covered ground with decaying material acts like a sponge. और जो ये हमारे डिकेइंग मटेरियल होते हैं ये भी पानी को, अ, सीप करते हैं। कार्निवोरस, ठीक है, अब उसके आगे हम देखेंगे कि जैसे जितना ज़्यादा हर्बीवोरस बढ़ेंगे तो कार्निवोरस भी हमारे बढ़ेंगे। The wide variety of animals helps the forest to regenerate and grow. जितनी ज़्यादा वैरायटी ऑफ एनिमल्स रहेंगे उतना ज़्यादा रीजनरेट होगा हमारा फॉरेस्ट, मतलब ये फॉरेस्ट उतना ज़्यादा रीजनरेट होगा और उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा। हमने फूड चेन देखा था, अगर उसमें कोई भी बढ़ जाएगा या फिर उस फूड चेन में कुछ भी कम पड़ जाएगा तो वो ओवरऑल सबको इफेक्ट डालेगा, ठीक है, पूरे फूड चेन को इफेक्ट डालेगा। डीकम्पोज, जो डीकम्पोजर्स होते हैं help in maintaining the supply of nutrition to the growing plants in the forest. Therefore the forest is a, इसको क्या कहते हैं, डायनामिक लिविंग एंटिटी। जो डीकम्पोजर्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा मेंटेन करते हैं न्यूट्रिशन को। अभी हमने देखा था कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो कैसे न्यूट्रिशन को मेंटेन रखते हैं। वो अगर कोई एक एनिमल मरा हुआ है उसको तो पहली बार दूसरे एनिमल आके खा जाएंगे, उसके बाद वो जो बचेगा वो थोड़े दिन में गायब हो जाएगा, यानी कि डीकम्पोजर्स उसको न्यूट्रिशन में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी कि वो अगेन सॉइल में जो है मिल जाता है। The forest is a dynamic living entity. इसी वजह से फॉरेस्ट में जो है वो बहुत तरीके के, जितने ज़्यादा वैरायटी ऑफ एनिमल्स रहेंगे उतने ज़्यादा जो है, uh, full of life and variety. It was about afternoon and the children wanted to go back. अब बच्चे घर जाना चाह रहे थे। Tibu suggested another route for going back, और तिबू कहता है कि हम दूसरे बैक, मतलब रूट से चलेंगे। While they were going back it started raining. तो बारिश शुरू हो जाती है। However surprisingly they saw that the rain drops were not hitting the forest floor directly. तो वो हम देखो, हम लोग भी देखते हैं कभी बारिश हो रही होती है, हम कहीं अगर जा रहे होते हैं तो पेड़ के नीचे आके खड़े हो जाते हैं, यानी कि डायरेक्टली जो है तुरंत तो, अ, नीचे मतलब फ्लोर तक पानी तुरंत तो नहीं ही पहुंचता है। तो बच्चे ये सरप्राइज हो जाते हैं ये देख करके। The upper most layer of the forest canopy inter, मतलब वो जो canopy अभी हमने देखा कि कैसे वो पानी के रेन ड्रॉप को स्लो कर दे रहा था, अब एक की canopy ऊपर है, दूसरे पेड़ की canopy नीचे है। अब वहाँ से ऊपर वाले से अगर थोड़ा बहुत पानी नीचे आ भी गया तो जो नीचे वाला canopy है वो थोड़ा सा रोक लेगा, तो डायरेक्टली जो है वो अभी अर्थ तक पानी जल्दी से नहीं पहुँचेगा, तो फ्लो नहीं होगा रेन ड्रॉप्स फ्लोर तक, उस मतलब पेड़ के नीचे तक। The most of the water was coming down through the branches and stems of the tree. और वो डायरेक्टली इस वजह से नहीं आएंगे और वो ब्रांचेस के थ्रू आएंगे, डायरेक्ट ऐसे जड़ों में चले जाएंगे, डायरेक्ट ऐसे लीव्स के थ्रू नहीं आते हैं, बहुत कम आते हैं। From the leaves it was dripping slowly over the branches of the shrubs and herbs. They found that the ground was still dry. बच्चे वही देखते हैं कि वो कैसे ब्रांचेस के थ्रू, हर्ब्स के थ्रू, श्रब्स के थ्रू आ रहे हैं, लेकिन वो देखते हैं कि जो ज़मीन है, मतलब पेड़ के नीचे का जो फ्लोर है वो अभी भी ड्राई है, अभी भी सूखा है। मतलब एक घंटे के बाद भी, एक डेढ़ घंटे के बाद भी वो जो होता है रेन रुक जाता है। The rain stopped. They noticed that the layer of dead leaves over the forest floor appeared wet now. अब वो देखते हैं कि जो आ, मतलब ऊपर का फ्लोर है, डेड लीव्स जो हैं वो फॉरेस्ट पे दिखते हैं उन्हें और गीले दिखते हैं। But water did not, water जो होता है, अब देखो ओवरऑल मैं आपको बता दे रही हूँ। Boojho thought that if it had rained so heavily in this town it would have flooded and drained the roads. अब बूझो सोचती है कि अगर ऐसी बारिश होती रही तो टाउन में जो है क्या होता, फ्लड आ जाता। अगर टाउन की बात होती तो फ्लड आ जाता, लेकिन जंगल में क्या है, इतनी देर बारिश भी हुई और अभी देखो कितना ही मतलब ड्राई है ये floor. What would happen if it rain heavily in your town. अगर आपके टाउन में ऐसा हुआ होता तो क्या होता। अभी अगर आप शहर में रह रहे होते तो देखते हो थोड़ी देर बारिश आती है तो सड़क पे बहुत ज़्यादा पानी भर जाता है, लेकिन गांव में जहाँ पे फॉरेस्ट होता है वहाँ पे ऐसा नहीं होता। जहाँ पे ज़्यादा पेड़ होते हैं जो वाटर होता है वो सीप हो जाता है, यानी कि ग्राउंड वाटर में चला जाता है। लेकिन शहर में ऐसा नहीं होता है क्योंकि सीमेंट लग जाता है, रोड बन जाता है, तो सीपेज जो होता है वो नहीं हो पाता है वाटर का। इस वजह से हमें फ्लड मतलब टाउन में आने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। Professor Ahmed told them that the forest also act as a natural observer होते हैं of the rain water and allow to it to seep. अभी मैंने बताया जो वो ये हमारे फॉरेस्ट होते हैं ये हमारे नेचुरल ऑब्जर्वर होते हैं पानी को, और ये सीप कर जाते हैं, यानी कि ग्राउंड वाटर में पानी चला जाता है इनफिल्ट्रेशन के through. It helps maintain the water table throughout the year, और इससे वाटर टेबल मेंटेन रहता है। हमने वाटर वाटर टेबल के बारे में हमने देखा था कि जहाँ पे अपर लेयर यानी कि ग्राउंड वाटर में के ऊपर जो हमें मिट्टी मॉइस्चर दिखती है मिट्टी में, वहाँ से हमारा वाटर टेबल स्टार्ट हो जाता है। और वाटर टेबल जो है वो जगह टू जगह वेरी करता है, यानी कहीं पे बहुत ज़्यादा नीचे होगा और कहीं पे ऊपर ही हमें जल्दी से मिल जाता है वाटर टेबल में, यानी कि कुछ मीटर की दूरी पे, कुछ मीटर डिगिंग करने के बाद हमें मिल जाता है।
फॉरेस्ट आगे देखते हैं। Forest not only help in controlling floods but also help maintaining the flow of water in the stream so that we get a steady supply of, मतलब हम बहुत ज़्यादा स्टीडी सप्लाई ऑफ वाटर देखते हैं। वाटर जो मतलब ये फॉरेस्ट जो है वो कंट्रोल करता है, फ्लड को कंट्रोल करता है और वाटर के स्ट्रीम को कंट्रोल करता है। और तो और on the other hand if trees are not present rain hits the ground directly और that may flood area around it. तो रेन जो है वो अगर डायरेक्टली हमारे अर्थ पे मतलब ये मिट्टी पे हमारे गिरेगी तो इससे फ्लड आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं उस आसपास के एरिया में। Heavy rain may also damage the soil, और बहुत ज़्यादा अगर डायरेक्टली उतने ऊपर से पानी गिरेगा तो उससे सॉइल भी जो होता है बह जाता है, तो सॉइल भी डैमेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अगर सॉइल जो है वो रूट से चिपका होता है, रूट ऑफ ट्रीज नॉर्मली वो क्या करते हैं, बाइंड कर देते हैं सॉइल को टुगेदर। इसीलिए जो यहाँ पे जितने ज़्यादा पेड़ होते हैं वहाँ पे रूट जो है वो उतनी ज़्यादा मिट्टी को बहने नहीं देता है, तो इस वजह से ये भी मेंटेन करता है आ, हमारा forest. But in their absence the soil is washed away और इरोडेड। अगर अभी मैंने यही बताया कि अगर प्लांट ना हो तो सॉइल जो होते हैं वो बह जाते हैं, तो उनमें जो अपर लेयर हमारा न्यूट्रिशन का होता है वो भी बह जाता है, तो उसकी फर्टिलाइजेशन कम हो जाती है उस जगह पे मिट्टी की। The children spend an hour at Tibu's village on their way back. बच्चे कुछ घंटे बिताते हैं, मतलब एक घंटे बिताते हैं जब वो लौट रहे होते हैं। The weather of the village was quite pleasant. अब वहाँ का मौसम जो है बहुत अच्छा हो जाता है। Villagers told them that due to surroundings forest, ये आसपास जो इतना जंगल है, दे रिसीव्ड गुड रेनफॉल, इस वजह से उनको अच्छी बारिश मिलती है। जहाँ पे जितना अच्छा फॉरेस्ट रहेगा वहाँ पे बारिश भी उतनी अच्छी होती है। There the air also reminded cool, और जो एयर वहाँ का रहेगा वो भी अच्छा रहेगा और वहाँ पे नॉइज़ पोल्यूशन भी कम रहेगी, क्योंकि जो हमारा फॉरेस्ट होता है वो नॉइज़ पोल्यूशन को भी ऑब्जर्व करता है और नॉइज़ भी, नॉइज़ पोल्यूशन भी उससे बहुत ज़्यादा कम होती है, नॉइज़ को भी ऑब्जर्व करता है, जैसे वाटर को ऑब्जर्व करता है ना वैसे ही। The children learn about the history of village, it surprised, और बच्चों को सरप्राइज हो जाता है that the villages and agricultural field जो है वहाँ पे। आगे देखते हैं, that area were created after cleaning the forest about sixty years ago. लगभग मतलब सिक्सटी साल पहले जो है वहाँ पे जो तैयार हुआ है वो वहाँ पे फॉरेस्ट को काट करके तैयार हुआ था। Tibu's grandfather told them that when he was young, जब वो तिबू के ग्रैंडफादर यंग थे, the village was not as large as it was now. जो जितना बड़ा गांव अब है, तिबू के दादा बताते हैं बच्चों को, जितना बड़ा गांव अब है तब उतना नहीं था, अब ये फॉरेस्ट को कट करके बना है और ये जो आसपास की चीज़ें बनी हैं यहाँ पे पहले बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट हुआ करता था। It was also surrounded by forest, और बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट हुआ करता था। लेकिन construction of road, buildings, industrial development and increasing demand of wood created pressure on the forest. ये फॉरेस्ट पे एक प्रेशर क्रिएट कर दिया। एंड इस इट स्टार्टेड वैनिशिंग, और ये मतलब ख़त्म करने लगा। अब किस वजह से जंगल ज़्यादातर ख़त्म होते हैं? क्योंकि रोड बनना होता है, बिल्डिंग बनना होता है, और जो जल्दी से जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लकड़ी की ज़रूरत होती है लोगों को फर्नीचर के लिए, अपने घर बनवाने के लिए। तो इस वजह से जो जंगल होते हैं उस पर बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट जो होते हैं उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाता है और धीरे धीरे लोग उसे ख़त्म करने में लग जाते हैं। He was not happy that the forest, जो विलेज वालों ने फॉरेस्ट को दोबारा से नहीं लगाया, रीजनरेट नहीं किया, इस वजह से उनके दादाजी थोड़े से आ, मतलब खुश नहीं थे। And is not the verge of disappearing due to over grazing of animals and indiscrimination felling जो है ऑफ द ट्रीज। मतलब उनके दादाजी यही बताते हैं कि अगर आप जितना चीज़ें यहाँ से कट कर रहे हो, अगर आप एक जगह पे जितने फॉरेस्ट को कट कर रहे हो उसका अगर उतना ही प्लांट हम कहीं और पे लगा दें आसपास की जगह पे तो ठीक है, लेकिन अगर उसे रीजनरेट हम नहीं कर रहे हैं तो ये हमारे लिए बहुत ही हार्मफुल है। Professor Ahmed said that if we did think wisely we could preserve forest and environment as well as have development. अब प्रोफेसर अहमद बताते हैं अगर हम किसी चीज़ को वाइजली करें तो हम फॉरेस्ट को भी प्रिजर्व कर सकते हैं और अपने इन्वायरमेंट को भी बचा सकते हैं और अपना डेवलपमेंट भी हम आगे कर सकते हैं। Children prepared a few picture to show the consequences of such an event. बच्चे जो होते हैं वो कुछ इमेज तैयार करते हैं कि क्या होगा कॉन्सिक्वेंसेज, आगे परिणाम क्या होगा अगर ऐसा ही चलता रहा तो। At the end of the visit, Professor Ahmed asked children the sum of the uh, importance of forest. अब प्रोफेसर अहमद कहते हैं आप सम अप करो कि आपने क्या सीखा। द चिल्ड्रन रोट, चिल्ड्रन बताते हैं कि जो फॉरेस्ट है वो हमें प्रोवाइड करता है oxygen, they protect soil and provide habitat to a large number of animals, और forest help in bringing good rainfall in the neighbouring areas, और they are source of medicinal plants, timber and many other useful products. We must preserve our forest. बच्चे इतना सम अप करते हैं, बच्चों को इतना सम अप मतलब समझ में आ जाता है जो बच्चे गए होते हैं कि फॉरेस्ट हमें ऑक्सीजन देता है और बहुत सारे एनिमल्स के लिए घर देता है, उनको फूड एंड शेल्टर देता है, और फॉरेस्ट हमें बहुत सारी आ, मतलब अगर जहाँ पे आसपास में जहाँ पे अच्छा फॉरेस्ट रहेगा वहाँ पे आसपास के एरिया में बहुत अच्छी बारिश भी होगी और बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स भी हमें फॉरेस्ट देता है और बहुत सारे हमें लकड़ी का वर्क जो हमें फर्नीचर वगैरह बनाना होता है ये सब देता है, बहुत सारे यूज़फुल प्रोडक्ट्स हमें देता है फॉरेस्ट। इसीलिए हमें अपने फॉरेस्ट को बचा करना, बचाना चाहिए। आसपास से हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाने चाहिए। What would happen if forest disappear, क्या होगा अगर फॉरेस्ट नहीं रहेगा। अब यहाँ पे पिक्चर वन में आप देख रहे हो कितने सारे प्लांट्स हैं और ये व्हीकल भी जा रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड जो निकाल रहे हैं वो प्लांट जो है ऑब्जर्व कर लेते हैं। अभी हमने देखा कैसे नेचुरल ऑब्जर्वेंट है हमारा ये। और नेक्स्ट में हम देख रहे हैं कि सिर्फ बेचारा एक प्लांट बच रहा है और उसके बाद कितने सारे मिल वगैरह लगा दिए गए हैं, यानी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो गया है और हमारे इन्वायरमेंट में सी ओ टू ही यानी कार्बन डाइऑक्साइड ही दिख रहा है, यानी जिससे क्या होगा, if forest disappear the amount of carbon dioxide in the air will increase, carbon dioxide बढ़ जाएगा और क्या रिजल्ट होगा कि हमारा अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। एंड सेकंड में हम देख रहे हैं इतने सारे प्लांट्स हैं और यहाँ पे कितने सारे एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, मंकी है, उस पर चल रहे हैं। और नेक्स्ट वाले में हम देखेंगे कैसे सूखा सा एक प्लांट बचा है, तो ये बेचारे हमारे धीरे धीरे एनिमल्स भी गायब हो जाएंगे। In the absence of trees and plants the animals will not get food and shelter, धीरे धीरे ये भी मर जाएंगे, गायब हो जाएंगे जब इनको कुछ खाने पीने के लिए ही नहीं मिलेगा। In the absence of trees the soil will not hold water, और सॉइल जो है वो वाटर को होल्ड नहीं करेगा, यानी सीपेज सिस्टम बेकार हो जाएगा, ग्राउंड वाटर में पानी ही नहीं जाएगा, जिससे फ्लड आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और जो डी deforestation होता है, deforestation यानी हम जंगलों को जो काट काटते हैं, हमें जंगलों को काटना नहीं, हमें एफॉरेस्टेशन करना चाहिए, हमें जंगलों को लगाना चाहिए। जो deforestation will endangered our life and environment, think what we can do, हम क्या कर सकते हैं अपने फॉरेस्ट को प्रिजर्व करने के लिए। तो यहाँ पे देखो ये फ्लड आ गया है। तो I hope आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा इस चैप्टर में। अगर आप लोग बहुत कुछ सीखे हैं तो आप लोग इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you for watching guys.